रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग फ्रांस में संबोधित करते हुए अर्शाय करते हैं। च्विजाज सीसिन होैं एढिव करो पूल की ही यंदिया फंशन лишь something वेडिकिन है सृष यह नेग्योजन के बrantड हुज है कि अरुब मैं यह ने का ऊचिपल म्यूच करो प्रशाbeल इसलिग परिजसे ह् इस वीन्टलम कृपर्जिाक है a truly global statesman and a staunch friend of India who played a decisive role along with our late Prime Minister Shri Atal Bihari Vajpayee in establishing and building the India-France strategic partnership. In this moment of grief, India stands in solidarity with the people of France. May his soul rest in peace. France के बीच इंटर गौर्रमेंटल एगरिमेंट पर 23rd सिप्तमबर 2016 को हस्ताक्षर किये गया है। प्रोजेक्ट के स्मूथ इंप्लिमेंटेशन को सुनिश्चित करने है तूँ हमारी रफायल प्रोजेक्ट मानिटरिंग को फ्रांस में अगस्ट 2017 से तैनात किया गया है। मुझे यह जानकर प्रसंदता है कि रफायल एरक्राप्ट की डेलिवरी नरधारी समय से हो रही है और यह भी मान हमारी वाई शेना की सक्ति में वरिद्धी लाएगा। प्रसंदता है अग्या है। । देवियों सेजिनों, हमारा फोकस वाइस्वेना को संब्रिध करने और उसकी छंता को बढ़ाने पर है एक्सलेंसी मिनिस्टर, हमें विश्वास है कि फ्रांस द्वारा सभी 36th रफायल एरक्राप्स और संबंधित एकुपमेंट्स वाइपन सिस्टम्स की डिलिवरी ताइम लाइन को पूरा किया जाएगा आपी तू अन्ने मामलो में भी भारत के लिए महत पूर्ण है मैं आशा करता हूं कि विश्व की दो मुख्य यहां बडी लोक तंतर के बीच मजबूत सहयोग बढ़ता रहेगा और वह विश्व की सांती, संवरिध्धी और इन्वारमेंटल सस्टनेबिल्टी को अस्थापित करने में भी मददगार सावित होगा थोडी ही देर मैं रखायल एर काप्से उडान भी भरूंगा और यह हमारे लिए सम्मान और यादगार अन्भो की बात होगी, मैं मिनिस्टर का फिर से आभार प्रकट करता हूँ I look forward to flying in the Rafale aircraft shortly. This will be a great honor and experience. I thank the minister for this gesture. मुझे एजान कर खुशी है कि भारत की वाई स्वेना के अनेक अधिकारी और एयर्मन फ्रांस में flying, maintenance support, logistics आज के लिए प्रसिक्षन प्राप्त कर रहे हैं मुझे विश्वास है कि expert trainers के साथ French facilities में उनके प्रसिक्षन से उनको भारत में उनके काम के लिए अपेक शिद्यान और professional expertise हासिल करने में भी मदद मिलेगे I am glad to know that a large number of Indian Air Force officers and airmen are being trained here in France for flying, maintenance support, logistics, etc. I am sure that their training in the French facilities with the expert trainers will help them in acquiring knowledge and professional expertise required for performing their tasks in India. France यात्रा के दौरान, मेरी मिर्स्टर पार्ली के साथ, साथ, मेरी अन्ने चर्चाव में यह मेरे एजंडा में ही होगा. Today marks a new milestone in the Indo-French strategic partnership and indeed a new high in the bilateral defense cooperation. Such achievements as today's encourage us to do more and that will be on my agenda when I meet Minister Parli today as well as in my other interactions during this visit to France. मुझे बताया गया है कि रफाईल एक फ्रेंच सब्द है जिसका हिंदी में अर्थ होता है आधी यानि गस्ट आफ विंड्स मुझे पूरी उमीद है कि यह अपने नाम को सार्थक करेगा. हमारी वाईशेना विश्व की चौथी सबसे बड़ी वाईशेना है. मैं आस्वस्थ हूं कि रफाईल बीडियम बल्टी रोल कंबेट एरक्राफ हमको और मजबूती परदान करेगा. तथा हवारी हवाईशमता को बढ़ाते हुए छेत्र में शांत और सुरक्षा सुनश्चित करेगा. धन्यवाद, बरशी, भारत प्रांस की भागिदारी अमर रहे. In the end, I am told that Rafale is a French word meaning gust of wind. I am sure that the aircraft will live up to its name. Our air force is the fourth largest in the world and I believe that the Rafale medium multi-role combat aircraft will make us even stronger and will give a boost to India's air dominance exponentially to ensure peace and security in this region. Thank you. Merci. Long live India-France friendship. Thank you very much. बारत और फ्रांस की strategic जो partnership है उस दिशा में उन्होंने अटल बिहारी वाजबई के दौर को याद किया. उन्होंने कहा कि वहां से जो ये बुनियात पड़ी वो और मजबूत से मजबूततर होती गई. उन्होंने साफ तोर पर विजए दश्मी के पर्व का जिक्र किया. इस तो तो तमाम आपचे रिकता हैं इस वक्त पूरी होती ही हुई और आप देख सकते हैं तस्वीरों के जरीए रफैल विमान को रिसीव करने की जो सारी आपचे रिकता हैं वो पूरी कर रहे हैं रक्षा मंतरी राजनात सिंग और इससे पहले उन्होंने अपने संबोधन में भारत और फ्रांस की जो साज़दारी है उसका जिक्र किया इसके साथ ही उन्होंने कहा कि ये जो पूरी रफैल विमान को रिसीव करने की ये जो डील रही है वो बहुत ही समय सीमा के मताबिक रही है जिस तरह से इसे तै समय सीमा के अंदर पूरा किया गया है वो उसके लिए फ्रांस सरकार के वहां की बिरोक्राट्स के और तमाम जो मशीनरीय उसके शुकर गुजार हैं उन्होंने ये भी जिक्र किया कि जो 36 एरक्राफ्ट हैं उससे जुड़े जो एक्विप्मेंट्स हैं और जो वेपन्स हैं वो मानते हैं कि उनकी डिलिवरी तै समय सीमा पर हो जाएगी इसके साथ ही उन्होंने कहा कि भारत और फ्रांस के बीच ये जो रिश्टेदारी है और ये जो तमाम साज़ेदारियां है वो और जादा मश्बूत तर होती जा हैं वो उन्हों तकनीक सीख रहे हैं और इससे पहले आपको बता दें कि अपसे थोड़ी देर में राजनात सिंग रफैल विमान में सवार होंगे और इस पर भी उन्होंने खुशी जायर की उन्होंने का कि ये मेरे लिए एक इतियासिक लमा होगा तो आपसे थोड़ी देर में राफैल विमान पर सवार होंगे रक्षा मंत्री राजनात सिंग और इसके साथ ही जो 36 राफैल विमाने वो भारत को सौपे जाएंगे तो दो तस्वीरें आपके टेलविजन स्क्रीन पर इस वक्त एक तरफ भारत में विजए दश्मी का पर्व मनाय जा रहा है और दिल्ली के इस द्वारका की विशेश राम लीला में पहुंचे हुए हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और दूसरी और आप देख सकते हैं फ्रांस के जमीन से जो रेफेल के इंतजार की बात की जा रही थी वो खत्म हुआ है फ्रांस की धर्ती पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग तमाम आप चारिकताओं को पूरी करते हुए और रेफेल को रिसीव करते हुए से पहले उन्होंने संबोदन दिया और दूसरी तस फ्रांस की धर्ती पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग ने भी किया उन्होंने सावत तोर पर कहा कि आज हमारे लिए विशेश मौका है भारत में आज विजय दश्मिका पर मनाय जा रहा है इसके साथी 87 वायूसेना दिवसे और आज इस मौके पर रफेल को रिसीव करना कही एक प्रतीक बन जाएगा और ये एहम दिन भारत और फ्रांस की जो स्ट्रेटिक पार्टनर्शिप है जो साज़ेदारी है उसकी दिशा में भी एक मील का पत्थर सावित होगा तो दो तस्वीरें आपके टेलेविजन स्क्रीन पर एक तरफ रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग रफैल को रिसीव करते हुए दूसरी ओर आप देख सकते हैं दिल्ली में द्वारका में पी एम मोदी इस वक्त विशेश विजेद अश्मी पर पर जो देशेहरा उत्सव है राम दिला मैदान राम की जगा द्वारका के इस विशेश राम दिला कमिटी द्वारा वहां पर पहुंचे हुए हैं प्रधान मंतरी नरिद्र मोदी और दूसरी तस्वीर में फ्रांस की धरती पर रक्षा मंतरी राजनात सिंग वाकई जिस तरह से राजनात सिंग ने कहा कि और साफ तोर पर रक्षा मंतरी राजनात सिंग ने प्रतिकात्मक तोर पर ये बात स्थापित क उन्होंने कहा कि यह एहम दिन एक प्रती democracy और फ्रांस की जो strategic partnership है उस दिशा में उन्होंने ही ईत्ल भीयारी वाजबई का वक्त एाथ किया उन्होंने कहा कि उसकी बुनिया डातल भियारी वाजबई के दोर में पढ़ चुकी थी 2016 में जब इस डील की बुनियाद पड़ी उसका जिकन उन्हें का कि 2017 में तमाम जो टीम थी वाई सेना की वो यहां पर आई और उन्हें खुशी है कि ते समय सीमा के अंदर रफैल को वो रिसीव कर रहे हैं फ्रांस की जो सरकार है उसने इसे बहुती बहतर ढंक से एक्जिक्यूट किया और ये भारत और फ्रांस की जो एक रिश्टा है उसे और जादा आगे बढ़ाने वाली है उन्हें जिक्र किया कि अगस 2017 में जो राफैल मानिटरिंग टीम थी भारत की वो यहां पर आई और लगातार काम होता रहा मानिटरिंग होती रही और उसके बाद आज वो हैं दिन जब राफैल को रिसीव करने के रिए राजनाथ सिंग पहुंचे हुए हैं आपको बता दें कि इस वाक्त तमाम प्रफेशनल यहां पर ट्रेनिंग ले रहे हैं उसका भी जखर किया राजनाथ सिंग ने रहे हैं